नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल के साथ जुड़िए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे कि वीडियो की अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि भौं पर तिल होना कैसा माना जाता है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार अगर व्यक्ति के दोनों भौं पे तिल है, चाहे वो जातक हो या फिर जातिका हो, तो इसका अर्थ होता है कि ऐसा व्यक्ति हमेशा यात्रा में रहेगा, किसी न किसी वजह से वो यात्रा करता रहेगा, या फिर वो यात्रा का शौकीन होगा, घूमना फिरना उसको बहुत पसंद होगा, या फिर आप अपने काम के सिलसिले की वजह से वो यात्रा करेगा, यानी वो प्रायः यात्रा में बिजी रहेगा। लेकिन अगर किसी व्यक्ति के दाहिनी भौं पर तिल है तो इसका अर्थ होता है कि उस व्यक्ति का दाम्पत्य जीवन सुखमय होगा, यानी उसकी शादीशुदा लाइफ बहुत खुशहाल होगी। लेकिन यहाँ पे आपको क्या करना है कि जो दाहिना अंग होता है वो लड़कों के लिए शुभ होता है और बायां अंग जो होता है वो लड़कियों के लिए शुभ होता है। तो इस बात का यहाँ पे आपको ध्यान देना है। वहीं बाईं भौं पर अगर तिल होता है तो ऐसे व्यक्तियों का जीवन, जो जातक होते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों का जीवन यानी उनकी जो दाम्पत्य जीवन है, उनकी जो शादीशुदा लाइफ है वो दुखमय होगी। किसी ना किसी वजह से उनकी लाइफ में कलेश, झगड़े, वाद विवाद होते रहेंगे। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये जानकारी? अगर आपको अच्छी लगी वीडियो लाइक करें, शेयर करें, मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे, जय माता दी।